लोक सबाके महासमर में चनता जनारदन के वोटों की आहुती का दिन है लेकिन वोटों की यह आहुती किस ओर जाएगी को इसी मुद्दे पर आज हम बात करेंगे पहले चरण में बारा सीटें हैं जिन पर मद्दान हैं आखरी तम तक तमाम के एड़ी डेट्स पर चार प्रसार में पूरा चोर लगा चुके हैं और इस दोरान बीजेपी खुला चेलेंज कर चुकी है कि राजस्तान में 25 की 25 सीटें जीतेंगे और हैट्रिक लगाएंगे लेकिन इस वार कॉंगरेस ने भी पूरा मूर्चा आखिर तक सभाले रखा है कई सीटों पर कॉंगरेस ने ऐसी चालेंज चली है मानों दस साल में उसने बीजेपी से ट्रेनिंग ले लिए हो फिर चाहिए और नागोर में हनुआन बेनिवाल से घटबंदन की बात हो बीजेपी के राहुल कस्वा को लपक लेने की बात हो सीकर में कॉंबरेडों से हाथ मिलाने का फैसला हो या फिर एससी एस्टी वोटर समोग मोधी को आरक्षन विरोधी सावित करना हो सबसे पहले बात करते हैं चूरू की यहां राहुल कस्वा के पक्ष में शुरू से माहौल नज़रा रहा है बीजेपी ने टिकेट काटा तो कॉंग्रेश ने छटटक से लपक लिया उनके टिकेट काटे जाने से सहनुवूती की लहर है जमीनी इसतर पर देखें तो चूरू बीजेपी की परमपरागत सीथ बले ही रही हो लेकिन जो परिवार BJP के टिकट पर जीता रहा है उसी परिवार के सिटिंग सांसर को साइड लाइन कर देना कस्वा समर्थ को पूद नाववार गुजरा है समर्थ क कह रहे हैं हम पहले भी कस्वा को वोड दिये थे मतलब इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि विप है बीजेपी में थे और इसके अलावा कस्वा की जाट वोटों पर जोड़दार पकड़ नजर आई है उन लाकर राहूल कस्वा यहां प्लस में नजर आ रहा है अब बात करते हैं देवेंद्र जाजडिया की जिनके लिए यह चुना पहला चुना है वे पैरा अलम्पिक खिलाडी है मोदी ने चूरू आकर उनके पक्षमें इमोशनल कार्ड भी खेला था क्योंकि रहूल कस्वा का माहौल जो पॉजिटिव बन रहा था उससे कहीं नहीं बीजेपी को दिक्कत आ रही थी लेकिन अब चैलेंज है कि वे जो जाजडिया है चार्ट वोटों को कितना साध पाए अगर में 20 फीजडी जाटों को भी साध पाए तो रहुन कस्वा को कंपीट करते नजर आएंगे अब बात करते हैं एक और चटचिट सीट नागोर की यहां पहले बीजेपी ने दाव खेला जोती मिर्धा को चुनाओं मैदान मोतारा और साथ ही तो दिगज मिर्धाओं को भी अपने साथ ले लिया बेनिवाल जो गट चुनाओं में बीजेपी के साथ गटबंदन में थे उन पर इस बार कॉंग्रिस ने दाव खेलिया इस बार आरलपी के साथ गटबंदन करवा कर गहलोत बेनिवाल के पक्षमे वोट मांगते नजर आ रहे थे और हाला कि बड़ भी वगत से सरकार बनाने के आरोप लगाते रहे हैं कहीं न कहीं कुछ मुद्दों पर बेनिवाल की विचार धरा लेकिन फिर भी कॉंग्रेस से मिलती जुदी नजर आई है थास्तों से पिसानों और युवाओं के मामले में तो बीजेपी की जोती मिर्धा और इंडी गट प्रंदन के हनुमान बेनिवाल में कड़ी टककर है लेकिन फिर भी हाल ही में विदान सवाच्छुराव में सतर सीटों पर अपने कैडिदेट्स उतारने वाले हनुमान बेनिवाल बस खुद की सीटी बचा पाये थे और महज थाई हजार वोटों के अंतर से वे जीते थे त अले ही कॉंग्रेस के तमाम नेता सपोर्ट में एक आएक आगे हों इसलिए चुनाव प्रचार के आखरी दिन के हलोट समय तमाम जो नेता है बेनिवाल के समर्तन में जुटे ऐसी वोटर्स को साधने बीकानेर के कैंडिडेट गुविंद्रा मेंगवाल को भी आना पड़ा ऐसे में यह भी काल जासता है कि कांटे की टकर तो है लेकि देखना होगा कि जाट वोटों के अलाबा बेनिवाल दूसरी जुजातियां हैं उनमें कितनी सेंद्वारी कर सकते हैं सीकर में चुनाओ बड़ा दिल्चत्प हो गया है यहां भगवा बनाम लाल सलाम का सीन क्रियेट हो चुका है भगवा शांती का प्रतीख है तो लाल रंग शक्ति और अग्रेसिवनेस का प्रतीख माना जाता है किसान नेता कॉम्डेड अम्राराम को यहां कॉंग्रेस ने समर्थ देकर चाल चल दी है पुछले विदानसवाद चुनाओ में अम्राराम का ज्यादा अच्छा प्रजर्शन तो नहीं रहा लेकिन आक्रावक्त कॉम्रेड माने जाते हैं रायस्तान किसानों की आवाज बनक के प्रचार के लिए पूरे देश के कॉम्रेड मजदूर वर्ग उमण कर सीकर पहुंचे हैं और के बक्ष में कॉंग्रेस ने भी पूरा दम लगा रखा है पी सी सी चीफ गोविन सिंग डोटासरा का ग्रहक शेतर भी है उन्होंने चोड़दार माहौल बनाया हुआ था यहां थोड़ा प्लस में नजर आ रहे हैं जुन्जुनों में ब्रजेंद्र ओला के पक्षमा अच्छा माहौल है वजह है जुन्जुनों में बीजेपी के बीच में अंदुगरी कल है शगडे कंटे है तुकडों में बड़ी बीजेबी शुमकरन चौदरी के साथ है उपर हनुमान कड़िंद्दा नजर पे बीजेपी की प्रियंका बादान मजबूत नजर आ रही है उनको विदानसवा चौनाओं में उतार दिया था राजे उस दोरा महिला हैं और इस मुखर्वक्तित्व हैं अनुगवड युवाइटी की मौजूदा चेयर में भी हैं प्रियं मजबूत नजर नहीं आई हाला कि इस लाके में बीजेपी को लेकर नाराजगी भी है नाराजगी के वजए पंजाब प्राइड है यहां ऐसी के दो मुख्य जातिया है मेगवाल और नायक और जीधार का फैसला है इस फैक्टर पर भी टिपैट करेंगा कौन किसको कितना सा मेगवाल है जहां तक अरजुन ने राम मेगवाल की बात है तो ऐसी वोटर्स को लेकर यहां पेच फसता नजर आ रहा है जाट और राजपूत अरजुन राम के साथ है दरसल यहां एक वीडियो ने खलबली मचाती है जिसमें पीम मोदी आरक्षण के खिलाफ बोलते नजर करा रहे हैं वीडियो जोड़दार वायरल हो चुका है अलाकि इसके पीछे का सच कुछ और है मोदी पंडिक जवारलाल नेरू के पत्र कोप पढ़ रहे थे लेकिन अब तीर तो निकल चुका है और कॉंग्रेस ने इसका फाइदा उठा लिया है जमकर वायरल किया है अब इस तरह के पर पहले चलाए थे इसको पलटवार का जा सकता है कि अगरेसिव प्रचार कर चुकी है कि अगर बीजेपी फिर से सप्ता में आगी तो सेस्टी के लोगों का आरशन चला जाएगा अब बीजेपी के सभी नेता भाशनों की शुरुवात में इसी बात को सभालते नजर आ रहे हैं खुद पीएम मोदी दौसा रोल्ड शो में कह चुके हैं कि आरशन किसी भी कीमत पर खत्म नहीं होगा डॉक्टर किरोडी भी इस पर सफ़ाई दे चुके हैं उदर दौसा में भी कॉंगरेस प्लस में नजर आ रही हैं कॉंगरेस के मुराल लाल मेना के साम दौक्टर किरोड लाल मेना सफ़ाई देते हुए कह रहे हैं कि कॉंगरेस ब्रहमित कर रही हैं सचिन पायलेट ने मुराल लाल मेना के पक्ष में जोर दार परचार किया है यहां पायलेट और किरोडी के लिए प्रतिष्ठा की लड़ाई है धौलपूर करोली की बात करने तो बजनलाल जाटर थोड़े कमजोर नज़र आ रहे हैं ग्यालों के खास हैं पायलेट के समर्थ को नाराजगी बजनलाल के लिए भारी पर सकती है हाला कि परचार करने तो सचिन पायलेट भी आये थे यहां पर जस्वन्त गुर्जर और मलिंगा तो फैक्टर नुक्सान पहुंचा सकते हैं करोली के जाट और मीना गोटर बीजेपी के तरफ जाते यहां पर नज़र आ रहे हैं हाला कि काटे का मुकावला है राजपूतों की नाराजगी एक अलग फैक्टर हो सकता है लेकिन टिप्टी सीयम दिया कुमारी उनको मनाने भी आ चुकी है इसी तरह भरत्व में भी काटे की तक्का नज़र आ रही है कांगरेस की संजना जाटव प्लस में नज़र आ रही है कठुमर से विधान सब चुनाओ हारी हुई है थोड़े से वोटों के मारजन से रह गई थी उनके प्रती सहनुपूती के लहर है महराज विश्वेंद्र सिंग ने पूरा जोर लगाया हुआ है संजना के पक्ष में बीजेपी के रामसुरु पोली के लिए ये सबसे बड़ चैलेंज है वो है जाट वोटोंगा अलवर में बात करें तो अलवर में ललित यादव के पक्षम पूरी तरह माहुल नजर आ रहा तक शुरुवात में अशोग एलोज भामट जीतिंद्र सिंग टीक आराम जुली समय तमाम कॉंग्रेसी दिद्द्र जोर लगाया यहां भी जाट वेक्टर बड़ी चुनोती है ललित यादव के लिए क्योंकि जाटों का एक बड़ा हिस्सा भूपेंद्र यादव के पक्षम है इसके लाबार राजनिति कदमे भी जादा बड़े नेता है ललित यादव आर्थिक तोर पर भी जादा सुद्रड नेता नहीं है लेक हाला कि सीट के शहरी इलापों में बीजीपी के राव राजिद्र सिंग की जादा चर्चा है उनका व्यापारिक वर्ग में अच्छी पैट है बेदाग सभी है पूरु विधान सबाद्यक्ष भी रह चुके हैं लेकि ग्रामेंड इलापों में सारा दारों दार एस्टी और य हाला कि जैपुर शहर बीजेपी की परंप्रागर सीट मानी जाती है यहां ब्रामण वोटर जादा है बीजेपी ने इस बार गिर्धारी लाल भार्गों के ओधी मंजु शर्मा को चुनाव मेरा नो दारा है कॉंग्रेस ने भी पहले ब्रामण कैंडिडेट सुनी शर्मा को टिक्ट दिया था लेकिन कुछ विवादों के चलते कॉंग्रेस ने कैंडिडेट बदला और खाचरियावास को टिक्ट दे लिए एक हचरी अवास जितना जोर लगा सकते थे उतना उन्होंने लगाया नहीं मानों वे पहले ही हत्यार डाल चुके हैं हार मान चुके हैं या फिर कोई अजीव सा डर उनके सहन में है शायद परिवेन वोटा लेका जिसके सुत्रधार खुद पूर सियम अशोग गहल होते रहे हैं लेकिन अब बीजेपी से डर्स अता रहा है तो सकता है बहुत सारे फैक्टर हैं लेकिन इस बार परिवेन परिवेन नाम से नहीं बाबा शाम के नाम पर वोट मांगते नजर आने हैं प्रताप सिंग खाचरी अवास खैर चार जून को इन बारा लोक सवा सीटों की सारी तस्वीर साफ हो जाएगी और ये भी सामने आजाएगा परिवेन नामों के साथ की कौन इस बाजी को जीता है और कौन हाला है लेकिन हमारी जनिता जनार्दन से अपी यही है कि वोट डालने शरूर जाए हर बार की तरह इस बार भी गेम आपके हाथ में है सोचना जरूर कि राजा चुनना है या चन सेवा फिलहाल मुझे दीजिए जज़त जनता दरवार के लिए चयापुर से विज़े पर्मा